शहिद इम्तियाज थोकर डिग्री कॉलेज शोफिया ओडिटोरियम में आयोजित अल्चिरल कम ड्रग अवेरनेस मेगा इवेंट कश्मीरी फाउंडेशन द्वारा हारुद के शीर्षक के तहत आयोजित किया गया सेक्डों चात्रों ने भाग लिया डिग्री कॉलेज शोफिया में आयोजित एक सांस्क्रतिक और नशा जागरुपता मेगा कारिक्रम जिसमें विभिन स्कूलों के सेक्डों चात्रों ने भाग लिया है कश्मीरी फाउंडेशन द्वारा आयोजित हरुद के शीरसक के तहद बिविन्ने खंड जिसमें सूफी सांस्क्रतिक और अन्ने खंड कारीगरों द्वारा निभाए गए सभागार खचाकच भरा हुआ था और छात्रों के चेरों पर उत्साहा देखा जा सकता था आयोजिकों सलीम इशाक और सनन एकबाल ने कहा कि यह कारिकम यादगार है और विशेस रूप से युबाओं को नश्य के खत्रे के बारे में जागरुक करने के लिए जो हमारे समाज में जड़े जमा रहा है सूफी गाने लोक नरत और अन्य चीजें शामिल है दर्शक बहुत खुश थे और गायकों और अन्य लोगों द्वारा प्रस्तोत बिभिन खन्नों का आनंदली रही थे हम जो लोकल आर्टिस्ट है हम उनको प्रमोट करें और डग भुखत्म करें तो आईसे जो प्रोग्रम यहां पर है क्या यह आगे से भी इरकात किये जाएंगे जो जो प्डपी हमारा अभी यह मुझे लगता है जो आज हमने किया अल्मोंश सिक्संड़ड पीपल आ रहे हम मारे इमेंड में बहुत अच्छा लग रहा है क्यों शोपयान के लोगों ने हमें इतना अच्छा रेस्पोंस दिया मुझे लगता है जिन नामों से शोपयान को जाना जाता है मुझे लगता है आज हो शोपयान के लोगों ने दिखा दिया हाँ आज के बाद शोपयान को उ वहारा शोप्यान करें होगी यह इवेंट था हद के नाम से और अभधिलल्या अभी के टैंप पे 600 लोग भी आये और इस वन अप अब बिगेश दिम हैं इन साउथ कुष्पीर कि यह जो कश्मीर फांडेशन थी यह शोपियां से हम सब इसके जो मेंबर हैं वो शोपियां अब 19 से काम कर रहे हैं यूद के लिए काम कर रहे हैं मैं यूद से यही बोलना चाहता हूं कि ड्रग से दूर है और दमीन वोड़ आप इस इवेंट इस तू बी ड्रग फ्री कश् और देखते रहें अबीडी न्यूस 24 इंटु 7